करपुरी ठाकुर जी को भारत रतन मिलना बीजेपी के लिए नहीं, पुरे बिहारीयों के लिए मास्टरेस्ट। और हम सब बिहारीयों का सीना 56 इंच का हो गया है, किसी के मांग पे नहीं दिया है, करपुरी ठाकुर को जो समान इज़त मिलना चाहिए, इसलिए दिया है, ये लोग को बड़ी गलत फाहमी हो जाती है, कि हमने मांग किया, आप तो मांग करेंगे चांद लाके दो, चांद दे का ऐलान किया है, तो सर इससे आप कैसे देखते हैं, क्या ये बीजेपी के लिए एक मास्टर स्टोक है, या मास्टर स्टोक से बढ़कर कह सकते हैं, कि बिहार में बीजेपी के पास एक परमाडू हथियार मिल चुका है, नहीं ये सही का, करपुरी ठाकुर जी को भारत रतन मिलना, बीजेपी के लिए नहीं, पूरे बिहारियों के लिए मास्टर स्टोक है, आज बिहार के लोग अपनी छाती 56 इंच की मान रहे हैं, करपुर जन्ना एक करपुरी ठाकुर को भारत रतन मिलना, इससे बढ़कर कोई तोफ़ा मोधी गोवर्मेंट बिहार को दे नहीं स भारत रतन दिया है, भारत सरकार ने, और जन्ना एक करपुरी ठाकुर गरीबों के नेता थे, अती पिछरा के नेता थे, समाज के हरल और को लेकर चलते थे, इससे बढ़कर कोई बात होई नहीं सकती, मैं मोधी जी का बहुत शुक्रिया आदा करता हूँ. सर, जैसे कि बिहार में करपुरी ठाकुर जी को भारत रतन दिया जाने का केंदर की मोधी सरकार ने ऐलान किया है, इस मुद्दे को लेकर के नितिश कुमार या फिर आरजेटी पार्टी भी हमेशा से ये मांग करती रही है कि उन्हें भारत रतन दिया जाना चाहिए, तो ए मांग किया, तो आप तो मांग करेंगे चांद लाके दो, तो चांद दे देंगे आपको, ये तो मोधी जी का खुद का निर्ने है, भारत सरकार का निर्ने है, किसी के मांग पर निर्ने नहीं है, तो करपुरी ठाकुर जी को भारत रतन मिलना, बीजेपी के लिए नहीं, तोफ़ा मोधी गोवर्मेंट बिहार को दे नहीं सकती है यह बहुत बड़ा अजाज है बहुत बड़ा तोफ़ा है और हम सब बिहारियों का सीना 56 इंच का हो गया है